कीुछौर्ण्स में हम सुरुवात कब करने हैं कि हम अगर अपनी जर्मिस ठोह करने जा रहे हैं हैं मीजयौ misf में सुरुवात कब करें कब का मतलब दो तरीके से हो सकता है या तो आप पूछना चाहते हो कि सेर मार्केट ऊपर है या नीचे है तो ऊपर में निवेश करें या नीचे में करें ये तो एक जनरल सा कुस्चन हो गया कि मार्केट नीचे है ये तो सब को सब किसी को पता होता है कि नीचे है तब हम निवेस करें तब रिटन जल्दी बनता है बिल्कुल सही है लेकिन ना हमने देख के आया है ना आपने देख के आया है कि मार्केट ऊपर से भी उपर जा सकता है नीचे से भी और नीचे गिर सकता है हमें ये चीज़ तो पता नहीं रहती है कि मार्केट और कितना गिरेगा मान लो कि अभी निफ्की 23,000 रुपे आई हैं अब क्या होता है धीरे धीरे मान लो कि वो निफ्की 20,000 आ जाती है मान लो एक परकार से 20,000 आ गई अब 20,000 में हमें कैसे पता कि के बीचे जार के हैं मान लो के 18,000 आ गई तो ये चीज नहीं कह सकते हैं आपकी कब करें कब सुरवात करें देखो सबसे सिक्योर हैं निफ्क नाग कि यह मैं फिर बता रहा हूं सेयर मार्केट में इक चीज हमेसा याद रखना अगर आपको नोलीज नहीं है तो सेयर मार्केट जेपी पावर का भी सेर कभी महेंगा हुआ करता था आज 5-6 रुपे से जाके 16-17 हो पाया है ऐसे बहुत सारे उदारने फंस जाओगे तो 20-20 साल फंसा रहेगा पैसा बीना नॉलेज बीना कुछ जानकारी के आप निवेस करोगे तो फंसोगे यह चीज आप क्या रखना केंडिशन में आद्मी फस जाता है दो आपको लगता है कि मालो कि एक सेर केंपज का सेर है बहुत अच्छा सेर है किसलिए अच्छा है जूता सब कोई पहनता है जूता हमेसा सब को फ्रamment बेहनेगा विजनिसस उसका बढ़ना ही बढ़ना है केंपस का जूता एक ऐसा जूत जूता है वो कि अमीर भी पहनेगा इजएडबनी रहेगी गरीब भी भी पहनेगा इजएडबनती है और बाकि नाइकी वगेरह बढ़न गरीब परिवार नहीं पहन पाता है चारहजार से सुरुआत है तीन हजार से आलमी कुछ यह 500-600 का वो केमपस देता है कम रुपया में अच्छे कोई की देना तो केमपस हम लोग काफी दिनों से पहन रहे हैं तो केमपस का एक सेर था जो अभी एक गेर सार पहले मार्केट में आया बूम हो गया एक दम दोसो असी यह नब्वेगा उसका जो है आईपीओ था उसके बाद होता गया है कमपस का सेर बढ़ना सुरू होता है और च्छे सो पुन्तालीस चालिस का हाई बनाता है अब आदमी वहां पे यह सोच रहा था साइद है और बढ़े और बढ़े वहां पे बहुत सारे लोग लि सब्सक्राइब करते हैं तो दोस्तों हमारा कहने मतलब यह ही कि मिचोल फंट्स में आप सुरूआत कभी भी कर सकते हैं उसमें कोई कोई सुचने बिचालने वाली बात नहीं है क्योंकि मिचोल फंट्स के अंदर आप दो तरीके से निवेस करते हों एक लंसम के जरीए निवेस करते हो डोस्तों आप जब एसाइपी और लंसम में जाके निवेस करते हो तो एसाइपी में आपने क्या किया मारा लों 5,000 कि S.I.P. का मतलब निफ्ति का इंडेक्स था, वो इस समय बाइस हजार रुपए पे था अगले महिने आते आते 20,000 का इंडिक्स हो गया ठीक है निफ्टी आपकी कितनी हो गई 20,000 की यहां पर भी आपका निवेश हुआ पांच हजार पर मंत का अब क्या हुआ यहां पर आपने उपर लिया यहां आपने नीचे लिया आपका जो एने भी है ना वह एवरेज में क मतलब 21,000 के मार्केट के हिसाब से आपके पास एवरेज आ गया इस दोनों के बीच की वेल्व हो गई ऐसे ही कर करके साइपी का मतलब ही यह होता है मार्केट उपर रहे नीचे रहे आपको निवेश करना है आप निवेश करिए बस निवेश से मतलब रखिए और दोस्तों लॉंग करम का नजरिया रखिए पांच साल के एबब ही रखिए अगर अच्छा खासा पैसा आपको बनाना है तो यह आपको 18-20% सालाना रिटन मिल जाता है तो अगर एक करोन नहीं तो 80-90 लाग भी आपके पास बन जाएगा क्योंकि मिचल फंट्स के अंदर रिटन जो है 15-20% के सालाना रिटन इतिहास बताता है कि इतना दे देते हैं 15-20 तो 15-20 के बीच में भी अगर 17-18 भी मिलता है तो 17-30 लाग रुपे का फंट बनता है अगर आप 3,000 रुपे अनिवेस करते हो मिचल फंट्स के अंदर पर मन्त 20-21 साल तर ऐसे समझ लो आपके लड़के अगर हो गए ना पैदा हो गए उनके साथ-साथ इंविश्मेंट भी स सकती है यह चीज आप हमेशा याद रखना इसमें आप मार्केट ऊपर हो नीचे हो बस लॉंग करम का नजरिया रखना और निवेस करो ठीक है ऐसा नहीं है हाँ यह चीज़े हो सकती है कि आपने बहुत चड़ती हुए मार्केट में आप मिचल फंट्स बाई किये तो S.I.P कि जरी अगर आप निवेस करते हो तो तो आप फाइदम रहते हो तो कि मार्केट उसके बाद जैसे मैंने बताया 22,000 रुपे लिया फिर 21 आ फिर 20 आ गया तो यह एवरेज होता रहा आपका अब यहां पर क्या हुब इसने पांच षुलाद रुपे लगाई थी अई इस बिचारे का क्या हुआ मारकेट आ गया 20,000,00 जैसे मैंने बताया ये अब आ गया 20,000,00 पांच लाग रुपेया था, 20,000 पे मारकेट आ गया आपका मतलब निफ्टी का इंडेक्स 20,000 पे आ गया जिसरे की मैंने यहां पे आपको बताया था, अब क्या हुआ मालो की 20% मार्केट गिर गया है थीक है 20,000 मालो एक हिसाब से अब क्या बच्छा आपके पास 4,00,00 रुपे बचे अब आदमी ये थोड़ा परिसान रहेगा अब ये सुच रहा था यार दो महिना पहले में ने दिया था तो मन्त पहले हमने लिया था और हमें हम अगर थोड़ा तसली रख लेते दो महिने रुख जाते 5,00,00 रुपे लगाने को तो क्या होता कि हम यहां पे जो चार लाग बचाना यहीं पे पांच लाग रुपय इंवेश्ट कर रहे होते यहां से मार्केट उठने जल्दी उठ जाएगा अब क्या होगा यह जब उठेगा तब इसके बराबर पहुंचेगा और पांच लाग से उठता तो सीधे छी लाग बना देता यह चीजें इतना सोचोगे ना सेहर मार्केट के अंदर तो हो जाओगे पागल यह चीज आप भी हमेंसा याद रखना क्योंकि अगर आप देखोगे ना आज आपका प्रपोलियो ग्रीन दिखेगा कल रेज दिखेग अगर आप इतना माइंड करोगे कि जो है ऐसा कैसे हो गया यार पांच हजार आज मिल रहे थे और अब नहीं मिल रहे हैं हमारे भी कुछ दोस्त हैं इनफोसिस का सेयर लिए चौदा सो पे खरीदा उसको भाव चला गया सत्रा सो बेचा नहीं वापस से वह चौदा सो आगय अब क्या हुआ उनके प्रॉफिट में थे सत्रा ठारा जार रुपे आज वह आपस से वह माइनस में है खरीद थी चौदा सो खाट की भाव चल रहा है चौदा सो चौदा रुपे कहां सत्रा सो था तब बेचा नहीं वो सौच रहे दे बढ़ेगा ये चीज़े हो जाती है अब कहतो इतना आप उस पे गोर करो कि यार ये तो गलत हो गया अब गलत क्या भगवान तो थे नहीं सत्रा सो से दो जार चला जाता तब भी आप कुछ नहीं कर सकते थे अब हो क्या हुआ सत्रा सो से वह दीरे दीरे गिरने लगा वो यही सुझते ले कि किसी दिन दीरे दीरे उसके रिजर्ट्स भी खराब आए हो तो नीचे आगे हैं हलांकि सेर बहुत अच्छा है इंपोसिस का आज नहीं तो कल रिटेन आपको देगा ही देगा यह चीज़ आप हमेशा याद रहे हैं तो मिच्वर फैंट्स में सुरुआत आप कभी करो जब मर्जी आ कि उन्यूच पर डिपेंड होते हैं कर दो किसकी खराब नहीं हो जा जाए कब अर्बियाई या सेवी किसी को क्या बोल दे अभी पेटियम के बारे में अर्बियाई ने जो बोल दिया उसका सेर भर भरा के गिर गया तो यह चीज़ें होती हैं हमेशा यह चीज़ याद रख अब याद थो 214 आया है ले लेते हैं भाई वह यह तो जानो कि छे सो के वाद 214 आया कियो है यह चीज़ पता है आपको केमपस का सेर 600 अथा 200 पे आगे क्यों आया भाई उस तो रीजन रहे होंगे न क्यों आया बहुत सारे लुपन से होंगे किसी ने 300 पे देखा होगा बोला आ रहे आधे पे आ गया है यहां से तो डबल हो जाएगा वापस 600 जाएगा तो 300 भी बाई के वेट्टे होंगे आ गया ह है 24 अभी थोड़ा बहुत बढ़ा है तो 240 के आसपास है तो यह चीज़ें है दोस्तों अगर आप निवेस करते हो तो यह इन चीज़ों को ज्यादा गोर करने की जरूत नहीं इतना अगर सोचोगे कि हाई मुझे 17,000 मिल रहा ता हम निकाल लेते आज वह वापस वहीं आ गय यह ऐसी से सेर है जो इंडिया कोध कर रहीं इंडिया इंडिया को लीट कर रही है इंडिया को लीरजेंट कर रहे है कि देखो हम है वह क्या आपको नुकसान करयेंगहें कि आप एक साल कोई काम है एक साल के लिए आपनी वेस कर दो सेर नीचे आगए ऐसा नहीं कि रिट्टन हमेशा रिलाइंस का सेर देगा ही देगा पिछले तीन साथ है वो दो अजार से तीन अजार के बीच में ही दोड़ रहा है बागी बहुत सारे सेर मालों की आई आरेफसी इंडिये रेल्वे फाइनेंस कार्पोरेशन बीस रुपेगा से राज दोसों चूँगे उसके वापस से यह सबी चीजें चलती रहेंगी आप हमेशा याद रखना मिचोर फैंट्स में सुरुवात कभी भी कर सकते हैं बीना जिजग बस लॉंग चरुम का नज बताओ सबको पता था कि क्या यह बंद हो जाएगी आदिवालिया पर क्लिया से बुजर रही है भाव एक रुपए के नहीं जिसको हम लोग फ्यूचर इटाल के नाम से जानते हैं तो दोस्तों आई होप यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और दोस्तों ऐसे अधिल फाइनल्स और इंविश्टिंग के विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जिरूप करें